अगर आप AutoCAD में काम करते हैं और कोई भी complicated project आपने बनाया है और उसका layer आप अलग से extract करना चाहते हैं notepad file के अंदर तो इसके लिए हमारे पास AutoCAD में by default कोई option नहीं है मैं आपको एक तरीका बताता हूँ आपको जाना है upload में और यहां से यह lisp command को आपको load कर लेना है layer extract okay कर देना है इसके लिए आपको फिर apply करने के लिए lx पे जाना है यह file मैं आपको pin comment में दे दूँगा आप वहाँ से ले सकते हैं यहां पर आप drawing directory देख सकते हैं और output option में यहां से desktop चूज कर लेता हूँ and then file का नाम है यहां पर concert hall and मैंने इसको okay कर दिया okay करने के बाद यह लगबग 5 second का time लेगा उसके बाद आपको desktop पे जाना है and finally as you can see यहां पर हमारे पास file आ चुकी है concert hall इसको आप open करके देखेंगे तो आप ओ complete layer property यहां पर मिल जाएगी पूरी layer की detail आपको यहां पर मिल जाएगी information अच्छे लगी तो वीडियो को like और channel को subscribe कर लीजे और इसी तरह की detail information के लिए automatic short series को ज़रूर follow कीजे